नमस्कार दोस्तों, मैं आशु आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel digital study point में। तो दोस्तों आज के हम अपनी इस वीडियो में जो कि लेक्चर नंबर 40 है, इसमें दोस्तों हम history का टेस्ट थ्री देखेंगे। इसमें दोस्तों टॉप 20 एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को लिया गया है और दोस्तों यह प्रीवियस ईयर के में पूछे गए क्वेश्चंस हैं। यदि दोस्तों आपसे क्वेश्चन का आंसर आता है तो दोस्तों आप काउंट करके कमेंट बॉक्स में आप इसको बता सकते हैं, अन्यथा दोस्तों आप वीडियो को देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। और यह दोस्तों लेक्चर नंबर चालीसवा है। इसके पहले दोस्तों हम उनतालीस लेक्चर कर चुके हैं जो हमारे जीके के एक हज़ार क्वेश्चंस की सीरीज है। उसके दोस्तों यदि आपने वीडियोस नहीं देखी हैं तो ऊपर आई बटन पर लिंक मिल जाएगी, आप वहां से उसे देख सकते हैं दोस्तों। और इसके साथ साथ कंप्लीट geography और कंप्लीट पॉलिटी के भी लेक्चर चल रहे हैं, आप उन्हें भी फॉलो करके देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं स्टार्ट। तो हमारा पहला क्वेश्चन है कि पोलो खेलते समय किस दिल्ली सुल्तान की दुर्घटनावश मृत्यु हो गई थी। दोस्तों मैं बताना है कि पोलो खेलते समय किस दिल्ली सुल्तान की मृत्यु हुई थी। दोस्तों पोलो खेलते समय केवल एक दिल्ली सल्तनत की जो मृत्यु हुई है वे कौन थे दोस्तों? एकमात्र कुतुबुद्दीन ऐबक थे, अर्थात ए इसका सही आंसर होगा। दोस्तों दिल्ली सल्तनत की बात करें तो दिल्ली सल्तनत की शुरुआत दोस्तों कब से हुई थी? बारह सौ छः से दिल्ली सल्तनत की शुरुआत हुई थी। और दोस्तों दिल्ली सल्तनत में पाँच राज पाँच राजवंश आते हैं। कौन कौन से? सबसे पहले दोस्तों स्लेव डायनेस्टी अर्थात गुलाम वंश, उसके बाद दोस्तों खिलजी, उसके बाद तुगलक, फिर सैयद और फिर दोस्तों लोधी। यदि हम दोस्तों गुलाम वंश की बात करें अर्थात स्लेव डायनेस्टी की, तो दोस्तों इसकी स्थापना किसने की थी? यदि फाउंडर पूछा जाए दोस्तों तो किसने की थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने, अर्थात ए ही इसका आंसर होगा। और दोस्तों यदि खिलजी वंश की पूछा जाए कि खिलजी वंश की स्थापना किसने की थी, तो दोस्तों जलालुद्दीन खिलजी ने खिलजी वंश की की थी। फिर इसके बाद दोस्तों तुगलक वंश की यदि पूछा जाए तो दोस्तों गयासुद्दीन तुगलक, अर्थात ये थे ना, डी इसका आंसर होगा कि गयासुद्दीन तुगलक ने तुगलक वंश की की थी। यदि दोस्तों सैयद वंश की पूछी जाए तो सैयद वंश की किसने की थी? खिज्र खान ने सैयद वंश की की थी। और दोस्तों यदि लोधी वंश की पूछी जाए तो लोधी वंश की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों लोधी वंश की स्थापना लोधी वंश की बहलोल खान लोधी ने की थी। इसके बाद दोस्तों यह पांच राजवंश थे जो कि दिल्ली सल्तनत से रिलेटेड थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात में खानदेश पर विजय प्राप्त करने के लिए अकबर ने निम्नलिखित में से कौन सा निर्माण करवाया था? दोस्तों हमें बताना है कि किस दरवाजे का, किस बुलंद मतलब दरवाजे का निर्माण करवाया था जो गुजरात में खानदेश पर विजय प्राप्त की थी अकबर ने। उनके बाद दोस्तों अकबर ने वहां पर विजय प्राप्त करके बुलंद दरवाजा की स्थापना की थी, अर्थात बी इसका सही आंसर होगा। जो मतलब अपने यूपी में दोस्तों, कहाँ पर? यूपी में बुलंद दरवाजा की स्थापना की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत का द्वितीय युद्ध किसके बीच हुआ था? दोस्तों मैं बताना कि पानीपत का द्वितीय युद्ध किन के किन किन के बीच हुआ था। दोस्तों पानीपत के युद्ध की बात करें तो पानीपत के दोस्तों तीन युद्ध हुए हैं। कब कब दोस्तों? पंद्रह सौ छब्बीस में दोस्तों पहला हुआ था, दूसरा दोस्तों पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ था और दोस्तों तीसरा सत्रह सौ इकसठ में हुआ था। पहला दोस्तों किस किस के बीच हुआ था? अकबर, दोस्तों माफ़ कीजिएगा, पहला हुआ था बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच में। फिर उसके बाद दोस्तों दूसरा हुआ, दूसरा किन किन के बीच हुआ था? अकबर और हेमू के बीच हुआ था। और दोस्तों तीसरा हुआ था सत्रह सौ इकसठ में, तीसरा किन किन के बीच हुआ था? तीसरा हुआ था दोस्तों अहमद शाह अब्दाली और दोस्तों मराठाओं के बीच में हुआ था तीसरा। इसका दोस्तों पानीपत के तीन युद्ध हुए। हमारा क्वेश्चन है दोस्तों पानीपत का द्वितीय युद्ध किन किन के बीच हुआ था? तो दोस्तों द्वितीय युद्ध किन के बीच हुआ था? अकबर और हेमू के बीच हुआ था, अर्थात ये इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुवैत उल इस्लाम मस्जिद किसके द्वारा बनवाई गई थी? दोस्तों जो कुवैत उल इस्लाम जो मस्जिद है, मॉस्क्यू है, ये किसके द्वारा बनवाई गई थी? दोस्तों यह कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा बनवाई गई थी। दोस्तों कुतुबुद्दीन ऐबक ने जहाँ पर दोस्तों अपने जो कुतुब मीनार है उसके ही पास में दोस्तों यह इस कुतुबुद्दीन इस्लाम मस्जिद का निर्माण करवाया था, अर्थात ये इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोरिल्ला युद्ध का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? दोस्तों गोरिल्ला युद्ध किसके नेतृत्व में किया गया था? दोस्तों इसका आंसर सी सही होगा, अर्थात शिवाजी ने दोस्तों गोरिल्ला युद्ध की जो नीति थी वह अपनाई थी और गोरिल्ला युद्ध की नीति से यह लड़ते थे। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन शिवाजी के धार्मिक गुरु थे? दोस्तों हमें बताना है कि शिवाजी के धार्मिक गुरु कौन थे। दोस्तों शिवाजी के धार्मिक गुरु कौन थे? रामदास स्वामी थे, अर्थात डी इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने टोपरा और मेरठ से नई दिल्ली में खंभे स्थानांतरित किए थे? दोस्तों बताना है कि नई दिल्ली में टोपरा और मेरठ से किसने खंभे स्थापित किए थे? और दोस्तों यह खंभे किसके थे? अशोक के शिलालेख थे। अशोक के दोस्तों, अशोक के जो शिलालेख थे दोस्तों उनको डिकोड करने के लिए यह दिल्ली से टोपरा और मेरठ से दिल्ली स्थानांतरित फिरोज शाह तुगलक के द्वारा किए गए थे, अर्थात सी इसका आंसर है। तो दोस्तों पर, परंतु फिरोज शाह तुगलक ने कोशिश की थी कि अशोक के जो शिलालेख हैं उनको डिकोड कर सके, उनको समझा जा सके, परंतु दोस्तों यह सफल नहीं रहे थे। परंतु फिर, फिर दोस्तों अशोक के शिलालेख को किसने डिकोड किया? जेम्स फिलिप ने दोस्तों, जेम्स फिलिप ने इनके जो शिलालेख थे उनको डिकोड किया था और उन्होंने बताया था कि वह क्या लिखा था उसमें। ये आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने मुगल शासकों ने सती की प्रथा के खिलाफ कदम उठाए थे? दोस्तों सती के खिलाफ किसने कदम उठाए थे? अकबर ने उठाए थे, अर्थात बी इसका सही आंसर होगा। और दोस्तों यदि अपने बात करें दोस्तों मॉडर्न history में कि सती प्रथा को ख़त्म किसने किया था, तो दोस्तों राजा राम मोहन राय ने इसको ख़त्म किया था। और दोस्तों किसके साथ मिलकर किया था? तो विलियम बेंटिक के साथ मिलकर, विलियम बेंटिक वायसराय थे, तो उनके साथ दोस्तों मिलकर राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा को समाप्त किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मराठा साम्राज्य में प्रधानमंत्री की परिषद मंत्री को क्या कहा जाता था? दोस्तों मैं बताना कि महारा, जो मराठा साम्राज्य था उसके समय में प्रधानमंत्री की जो मंत्री परिषद थी उसको क्या कहा जाता था? दोस्तों पेशवा कहा जाता था। जो पेशवा बाजीराव पेशवा दोस्तों इस प्रकार से हुए हैं, वे दोस्तों मंत्री परिषद के मंत्री ही हुआ करते थे, जिनके लिए दोस्तों पेशवा कहा जाता था मराठा साम्राज्य में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध kohnoor hira का निर्माण निम्नलिखित किस खान में हुआ था? दोस्तों मैं बताना कि जो कोहनूर है, kohnoor hira, इसका निर्माण किस खान में हुआ था? तो दोस्तों कोहनूर हीरे का निर्माण गोलकुंडा की खान में हुआ था, अर्थात डी इसका सही आंसर होगा। दोस्तों गोलकुंडा की खान में हुआ था। गोलकुंडा कहाँ पर है दोस्तों? गोलकुंडा आंध्र प्रदेश में स्थित है। और दोस्तों यदि हम बात करें कोहनूर हीरे की, तो दोस्तों kohnoor hira कित, इस कितना ग्राम का है दोस्तों? इक्कीस दशमलव एक ग्राम का kohnoor hira है। और दोस्तों यदि कैरेट में पूछा जाए कि इसका वेट, दोस्तों कैरेट दो प्रकार से होता है। कैरेट को दोस्तों वेट में भी <clears throat> मेज़र किया जाता है और कैरेट को दोस्तों यदि शुद्धता के रूप में बोला जाए कि कितने कैरेट का है तो दोस्तों चौबीस तक का होता है। और यदि दोस्तों वेट में पूछा जाए कैरेट तो दोस्तों कितने का है दोस्तों, यह एक सौ पाँच दशमलव एक कैरेट का है दोस्तों इसका मिल। और दोस्तों एक कैरेट में कितना होता है दोस्तों, एक कैरेट में होता है ए, लगभग दोस्तों 200 मिलीग्राम, दोस्तों मिलीग्राम, दोस्तों एक कैरेट में 200 मिलीग्राम होता है। इस प्रकार दोस्तों 105 कैरेट का दोस्तों यह है। और दोस्तों इस प्रकार से कितने ग्राम हो जाता है, यह 21 ग्राम का कुल हो जाता है kohnoor hira. और दोस्तों यदि यदि पूछा जाए कि यह कहाँ से इसका मिला है या कहाँ से निर्माण हुआ है दोस्तों, तो गोलकुंडा की खान से हुआ है। और गोलकुंडा खान कहाँ पर दोस्तों, आंध्र प्रदेश में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों यह थी आज की वीडियो। यह वीडियो आपको कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में बताइए। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching. दोस्तों please subscribe my channel and press bell icon for more important दोस्तों नोटिफिकेशन। थैंक्स।